नमस्कार दोस्तों, मैं रजत शर्मा एक बार फिर से हाजिर हूं आपके सामने लेकर आपके लिए KVS जो पेडागॉजी सीरीज चल रही है उसके लिए मैं आपके लिए आज बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं आपके लिए, क्योंकि टॉपिक क्या है आज का, कमेटीज ऑन education. आपकी क्या है जो आपकी कमेटियां बनी है education को लेकर कि आपकी जो जब से हमारा देश आज़ाद हुआ है तब से हमारे शिक्षा व्यवस्था में जो सुधार के लिए विभिन्न विभिन्न कमेटियां जो बनी हैं वो कौन कौन सी कमेटियां हैं, इन सब के बारे में आज हम पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, एक से दो नंबर क्वेश्चन आपका इस क्लास से आपको जरूर मिलेगा। इसके बाद में फिर आपको पढ़ाऊंगा कि तो हमारे संविधान constitution में कौन कौन से अनुच्छेद आर्टिकल ऐसे हैं जो कि हमारी स्पेशल शिक्षा के लिए हैं और उन सब का पढ़ना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि दोस्तों जब तक हम उन संविधान को नहीं पढ़ेंगे तो हमें अपने आर्टिकल्स के बारे में कैसे जानकारी होगी। और वही आर्टिकल सीधे सीधे टू the point बिल्कुल आपके पेपर में पूछ लिए जाते हैं कि जैसे आर्टिकल 45 किससे रिलेटेड है, आर्टिकल 21 एक किससे रिलेटेड है, ये सब बातें भी मैं आज आपको पढ़ाऊंगा। बहुत शानदार क्लास रहने वाली है आपके लिए, बस आप लगे रहिए और देखते रहिए बड़े तरीके से। अपने कॉपी पेन लेकर सभी दोस्त बैठिए, नोट करिए और समझिए। बहुत शानदार। सबसे पहली जो हमारी कमेटी आती है दोस्तों, वो सबसे पहली कमेटी हमारी जो बनी उन्नीस सौ बावन तिरपन में बनी, 1952-53 में सबसे पहली कमेटी बनी। इसका नाम दिया गया सेकेंडरी education रीऑर्गेनाइजेशन। मतलब इसने क्या करा, हमारी जो सेकेंडरी education थी उसमें क्या करा, जो पूरा रीऑर्गेनाइजेशन करा, जो पहले व्यवस्था चली आ रही थी उसमें क्या करा, उस व्यवस्था में थोड़ा सा सुधार किया। इस कमेटी के जो अध्यक्ष थे वो थे आचार्य नरेंद्र देव। तो इस कमेटी का नाम हम क्या देते हैं, आचार्य नरेंद्र देव कमेटी भी इसका हम नाम दे देते हैं, लेकिन इसका यदि प्रॉपर नाम आपसे पूछा जाएगा पेपर में तो उसका नाम है सेकेंडरी education रीऑर्गेनाइजेशन कमेटी, या इसको हम आचार्य नरेंद्र देव कमेटी भी कह सकते हैं, क्योंकि इसके अध्यक्ष कौन थे, इसके अध्यक्ष हमारे आचार्य नरेंद्र देव जी थे। तो दोस्तों इसने क्या-क्या बातें कही, देखो कोई भी कमेटी बनती है, कमेटी से क्या हो उनके सुझाव मांगे जाते हैं और वे सर्वे करके अपने सुझाव देते हैं। तो ऐसे ही इन्होंने भी अपने कुछ सुझाव दिए जिनको हम रिकमेंडेशन इंग्लिश में कहते हैं। तो इनके रिकमेंडेशन या सुझाव क्या थे, इनका सबसे पहला सुझाव क्या था कि संस्कृत को मिडिल स्कूल, मिडिल स्कूल मतलब होता है जूनियर स्कूल या आठवीं कक्षा तक का स्कूल, उसको कहते हैं मिडिल स्कूल। तो संस्कृत को आठवीं तक कंपलसरी सब्जेक्ट बनाना है, और आपको पता भी होगा छठी से आठवीं तक संस्कृत क्या है, कंपलसरी सब्जेक्ट के रूप में आज तक भी काम कर रहा है। तो वो किसकी देन है, आचार्य नरेंद्र देव कमेटी की ही देन है। वो उन्नीस सौ बावन तिरपन में जो बात कही गई थी उनके द्वारा लागू हुआ। इसके बाद अगला क्या था कि बॉयज को, बॉयज मतलब लड़कों को 10 तक मैथ कंपलसरी करा जाए, उन्होंने सुझाव दिए। कमेटियां जितनी भी होती हैं सब सुझाव देती हैं, अब मर्जी सरकार की होती है उसको माने या ना माने, या कितनी चीज माने या कितनी चीज ना माने। तो सबसे पहली बात क्या थी, इसने क्या करा कि लड़कों को 10वीं तक मैथ कंपलसरी पढ़ाने की बात की गई, लेकिन लड़कियों के लिए इन्होंने क्या कहा, देखिए यहां पर इन्होंने जेंडर के बारे में मतलब लिंग थोड़ा सा भेद कर दिया। इन्होंने क्या बात कही कि लड़कियों के लिए मैथ ऑप्शनल कर दो या और उनके लिए होम साइंस को कंपलसरी कर दो 10वीं तक के लिए। उन्होंने ये बात भी यहां पर अपनी सुझाव में ये बात उनके द्वारा कही गई कि लड़कियों के लिए मैथ को ऑप्शनल कर दो, चाहे तो ले नहीं तो नहीं ले, लेकिन होम साइंस उनके लिए कंपलसरी होनी चाहिए, ये बात भी उनके द्वारा कही गई। अगली बात क्या थी, उन्होंने टेक्निकल शिक्षा पर, जिसे कहते हैं हम टेक्निकल एजुकेशन के ऊपर उन्होंने जोर दिया। उन्होंने कहा उसके लिए हर जिले में एक पॉलिटेक्निक कॉलेज खुलवाया जाए, और पॉलिटेक्निक कॉलेज उन्हीं की संस्तुति के बाद उन्होंने जब अपनी बात रखी उसके बाद हर जिले में पॉलिटेक्निक कॉलेज खोलने की बात की गई। और आपने देखा भी होगा गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज उस टाइम पर बहुत खुले, जिसे कहते हैं ओवरसियर, ठीक है ना। अगले पॉइंट पर आते हैं, अगला जो कमेटी बनी, तो आपको इस कमेटी के तीन पॉइंट याद रखने। तीन पॉइंट कौन सा? संस्कृत आठवीं तक उन्होंने कंपलसरी करने की बात कही। उसके बाद क्या कहा, लड़कों के दसवीं तक के लिए गणित कंपलसरी और लड़कियों के लिए ऑप्शनल गणित, लेकिन लड़कियों के लिए होम साइंस बिल्कुल कंपलसरी कही। उसके बाद उन्होंने क्या कहा, उन्होंने टेक्निकल एजुकेशन पर जोर दिया। उन्होंने भविष्य देखा कि आगे भविष्य किसका है, आगे भविष्य टेक्नोलॉजी का है, इसलिए उन्होंने क्या कहा कि हर जिले में क्या हो, एक पॉलिटेक्निक कॉलेज जरूर हो, जिससे बच्चा पढ़कर क्या हो, बच्चा पढ़कर आगे टेक्निकल चीज में कर सके। उस टाइम पर बीटेक नहीं थी, उस टाइम पर बीटेक का इतना क्रेज ना होता था, इसीलिए क्या था वहां पर इंजीनियरिंग की जगह वहां पर पॉलिटेक्निक कॉलेजों की बात ज्यादा कही गई बावन तिरपन में आचार्य नरेंद्र कमेटी द्वारा। अगले पॉइंट पर आते हैं। अगला पॉइंट, अगली जो हमारी एजुकेशन कमेटी बनी दूसरी, वो बनी अट्ठावन, उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में बनी, उन्नीस सौ अट्ठावन उनसठ में बनी, 1958-59 में दूसरी कमेटी बनी, जिसका नाम क्यों, जिस जो कमेटी नाम था, असली कमेटी का नाम क्या था, national committee on women education. ये क्या थी, महिलाओं की शिक्षाओं के लिए एक राष्ट्रीय कमेटी बनाई गई। इस कमेटी का नाम क्या था, राष्ट्रीय समिति। इसके लिए महिला शिक्षा के लिए ये राष्ट्रीय समिति बनी, राष्ट्रीय कमेटी बनी। और इसका जो नेतृत्व कर रही थी वो कौन थी, दुर्गाबाई देशमुख। तो आप कह सकते हो कि ये किसकी कमेटी थी, ये दुर्गाबाई देशमुख कमेटी भी कह सकते हैं इसको हम। ये बात भी आप ध्यान रख, क्यों मैंने फिर बता रहा हूं आपको भाई, जिसके जो हेड करता है उस कमेटी का नाम उसके थ्रू पड़ जाता है। जैसे आप पढ़ोगे आगे जाके यशपाल कमेटी, यशपाल कमेटी नहीं था, यशपाल समिति तो यशपाल जी तो उसके हेड थे, लेकिन समिति का कुछ और नाम था, लेकिन उनका नाम यशपाल, प्रोफेसर यशपाल के चक्कर में नाम क्या रख दिया, यशपाल, वैसे इसका ये रख दिया है, पढ़ाऊंगा आगे उसको भी। तो सबसे पहले फिर दूसरे नंबर पर क्या थी, अट्ठावन उनसठ में आई national committee on women education, head थी इसकी दुर्गाबाई देशमुख। प्रश्न आपको सीधा पूछेगा इसकी हेड कौन थी, कमेटी का नाम क्या था, इस तरह के आपको ऑप्शन में देके प्रश्न पूछे जाएंगे। इन्होंने क्या सुझाव दिए, क्या रिकमेंडेशन दी, इन्होंने कहा national council for education of girls, मतलब लड़कियों की शिक्षा के लिए, महिला शिक्षाओं के लिए क्या बने, नेशनल काउंसिल बने, ठीक है जी। इसके बाद करके एक ऑर्गेनाइजेशन बने जिसका काम हो, उस, उस national council for education of girls का क्या काम होना चाहिए कि गर्ल्स या वुमेन, महिला या लड़कियों की कैसे शिक्षा दे, उस पर वो काम करे।
मतलब इन्होंने महिला सशक्तिकरण, महिला शिक्षा के बारे में बहुत ज्यादा जोर दिया। किसने? दुर्गाबाई देशमुख कमेटी ने, ठीक है ना। गर्ल्स और वुमेन्स के लिए, मतलब महिला और लड़कियों के लिए अलग से टीचर ट्रेनिंग कॉलेज खोले जाएं। तो टीचर ट्रेनिंग कॉलेज जो कि आप देखते होंगे डाइट कॉलेज, जिनको अब टीचर ट्रेनिंग के पहले बोला जाता था, उस वो लड़कियों के लिए अलग से खोले जाए। इन्होंने इस बात की भी क्या दी, अपनी रिकमेंडेशन दी। अगला पॉइंट क्या है, वुमेन्स को टीचर बनने के एज में रिलैक्सेशन दिया जाए, और ये आज तक भी फॉलो हो रहा है। ये बात आज तक भी के, जो आप केवी का एग्जाम देखते हो ना, तो केवी के एग्जाम में आज भी 10 साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है महिलाओं को। आज भी महिलाओं को 10 साल का रिलैक्सेशन दिया जाता है। कब, किसकी? क्योंकि ये दुर्गाबाई देशमुख जो कमेटी थी वो वुमेन्स एजुकेशन के बारे में थी। उन्होंने क्या कहा था कि महिलाओं को जब जो महिला टीचर बनना चाहती है, भाई महिलाओं के ऊपर क्या था उस टाइम पर बहुत ज्यादा अत्याचार थे, एक तरह से उनको पढ़ने नहीं दिया जाता था और न नौकरी के लिए उस टाइम पर कहा जाता था। अट्ठावन उनसठ की बात कर रहा हूँ, नाइनटीन फिफ्टी एट फिफ्टी नाइन की। तो उस टाइम पर क्या था, महिलाओं को ये वो उनको स्वतंत्रता ही नहीं थी बिल्कुल कि भाई वो जाके कुछ भी कर सके। क्या था तो के लिए भाई जो मान लो नॉर्मल एज 40 साल है, 30 साल है लेडीज के लिए, नॉर्मल जेंट्स के लिए, नॉर्मल आदमियों के लिए, तो लेकिन यदि लेडीज के पास क्या है, प्रेशर बहुत ज्यादा है, उनके पास नहीं भेज रहा कोई भी, यदि कहीं से निकल कर भी लेते तो उनके फिर एज में दिक्कत हो जाती थी। तो इसलिए क्या कहा कि महिलाओं के शिक्षक बनने की उम्र को 10 साल बढ़ा दिया जाए। ये कहां पर उन्होंने रिकमेंडेशन दी दुर्गाबाई देशमुख कमेटी ने, और बहुत सारे स्कूल कॉलेजेस में बात है, खासकर KVS की बात करी जाए तो उसमें 10 साल का रिलैक्सेशन मिलता है महिलाओं को। ये बात आपको पता होनी चाहिए। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला पॉइंट, तीसरी कमेटी जो बनी, तीसरी कमेटी हमारी बनी 1959 में, उन्नीस सौ उनसठ में तीसरी कमेटी बनी। और तीसरी कमेटी क्या थी, committee on religious and moral education, हमारी धार्मिक शिक्षा और हमारी नैतिक शिक्षा के ऊपर एक कमेटी बनी 1959 में, जिसकी हेड कौन थे, जिसके हेड थे श्री प्रकाश जी। हेड कौन थे, जिसके हेड जिन, जिनके द्वारा ये हेड की जा रही थी, जिसके चेयरमैन कौन थे इस टाइम पर, श्री प्रकाश जी थे। और इन्होंने क्या संस्तुति दी, क्या रिकमेंडेशन दी, शिक्षा के हर स्तर पर हमें बच्चों में रिलीजियस एंड मोरल वैल्यू का विकास करना है। तो religious moral education in school की वकालत करी। उन्होंने क्या कहा, हमें शिक्षा के प्रत्येक स्तर पर, चाहे छोटा स्तर हो चाहे बड़ा स्तर हो चाहे ग्रेजुएट स्तर हो, प्रत्येक स्तर पर हमें बच्चों को धार्मिक शिक्षा और नैतिक शिक्षा बच्चों को देनी चाहिए। इन्होंने इसका पुरजोर क्या करा, वकालत करी कि भाई ये काम तो होना ही होना चाहिए। इस कमेटी ने ये काम करा। इतनी बात आपको इसमें याद रखनी है। अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आता है, अगला जो कमेटी आई 1961 में अगली कमेटी आई। अगली कमेटी, चौथी कमेटी जो आई हमारी, जो हमें याद रखनी है, कमेटियां तो बहुत सारी आती रहती है, एजुकेशन के ऊपर कमेटियां जो मुख्य कमेटियां हैं उनके बारे में मैं यहां पर बात कर रहा हूं, क्योंकि सिलेबस इतना बड़ा है, सब कुछ पढ़ोगे तो दिक्कत हो जाएगी, लिमिटेड। हम 1961 में committee I, committee on emotional integration, मतलब क्या था, यहां पर आपके समूह संवेगों के इंटीग्रेशन की बात की गई, आपके इमोशनल इंटीग्रेशन की बात की गई। जो हमारे संवेग होते हैं हमारे जीवन में एक बड़ा रोल प्ले करते हैं। संवेग को हम कभी भी खत्म नहीं कर सकते, क्या कंट्रोलिंग करना को कभी भी हम खत्म नहीं कर सकते। तो क्या थी कमेटी ऑन इमोशनल इंटीग्रेशन की बात की गई यहां पर। और इमोशंस क्या होते हैं, इमोशनल इंटीग्रेशन क्या होते हैं? भाई आप जब पूरे देश में रह रहे हो तो आपकी क्या है, देशभक्ति ही आपके लिए इमोशनल इंटीग्रेशन है। जब कह दिया जाता है कि आपसे कि आप तो उस दुश्मन देश ने आपके ऊपर आतंक कर दिया, तो आपके सीने में कैसा खून सा खौल जाता है जब आप पिक्चर देखते हो गदर एक प्रेम कथा, या आप कोई कोई भी ऐसी देशभक्ति की पिक्चर देखते हो तो क्या आपके अंदर खून नहीं खौल जाता आपका? क्या आपके अंदर सारे संवेगों के सब सब लोगों के अंदर, यदि इंडिया पाकिस्तान का मैच हो दोस्तों, क्या सभी दोस्तों के अंदर, सभी के अंदर एक इमोशन नहीं होते? उसी को कहते हैं हम इमोशनल इंटीग्रेशन। उसी चीज को हम इमोशनल इंटीग्रेशन कहते हैं। और इसने इसी के ऊपर जोर दिया कि हम अपने देश में इमोशनल इंटीग्रेशन कैसे बढ़ाएं, मतलब सबके संवेगों को एक साथ कैसे इकट्ठे करके लाएं, इसके ऊपर इस कमेटी ने बात करी। इसके हेड कौन थे? डॉक्टर संपूर्णानंद जी थे। और इन्होंने क्या क्या इन्होंने रिकमेंडेशन दी, इन्होंने क्या रिकमेंडेशन दी कि जिससे कि हमारे देश में सभी के संवेगों को हम इंटीग्रेट इकट्ठा कर सकें, एकजुट कर सकें सभी देशवासियों को, सभी उनके संवेगों को, सभी उनकी भावनाओं को कैसे एकजुट कर सके अपने देश प्रेम की तरफ। उन्होंने इसके ऊपर बहुत सारी बातें बताई। सबसे पहला क्या बताया, this committee focus on nationalism. इसने राष्ट्रवाद के ऊपर जोर दिया, ना कि राज्यवाद के ऊपर। आपने पिक्चर देखी होगी कौन सी, कुछ करिए कुछ करिए नस नस मेरी डोले, जो पिक्चर थी, वहां पर जब शाहरुख खान हॉकी टीम को जब वो क्या कर रहे थे, कोच कर रहे थे, तो वहां पर बहुत सारे खिलाड़ी आए। किसी ने कहा मैं यूपी से हूं, किसी ने कहा कि मैं पंजाब से हूं, किसी ने कहा मैं हरियाणा से हूं, लेकिन उन्होंने सबको बाहर कर दिया। क्यों? क्योंकि उनका क्या कहना था कि जब तक आप अपने आप को भारतीय नहीं समझोगे तब तक आपका अंदर कोई भी भारत के प्रति भावना उत्पन्न नहीं हो सकती। तो इनकी कमेटी ने किसके ऊपर जोर दिया? इनकी कमेटी ने जोर दिया दोस्तों हमारे राष्ट्रवाद के ऊपर। इन्होंने कहा कि हम राज्यवाद अपने अंदर नहीं रखेंगे, हम अपने अंदर स्टेटिज्म नहीं रखेंगे कि हम स्टेट के, फलानी स्टेट के, के हम यूपी के, हम हरियाणा के हैं, कि हम बिहार के, बंगाल के नहीं, हम कहाँ के, हम भारत देश के वासी हैं। इसके ऊपर इन्होंने बहुत ज्यादा जोर दिया। तो इस इस कमेटी ने नेशनलिज्म के ऊपर फोकस किया, ना कि राज्यवाद के ऊपर। अगला पॉइंट, इन्होंने क्या कहा, जो भी हमारे देश में किताब डिजाइन होंगी, जो भी बुक हमारे देश में बनेंगी, वो राष्ट्र को देखकर बनेंगी, उन्होंने देश हित में बनेंगी, किताब देश के बच्चों को देखकर बनेंगी, किसी पर्टिकुलर राज्य हित के हिसाब से नहीं बनेंगी। जो भी उनको पाठ पढ़ाया जाएगा, यदि मान लो हम बच्चों को राजस्थान बच्चों को पढ़ा रहे हैं तो खाली उनको राजस्थान को राजस्थान के बारे में ही नहीं पढ़ाएंगे, पूरे देश के बारे में चीजें पढ़ाएंगे। इसके ऊपर उन्होंने बहुत ज्यादा जोर दिया कि जो भी किताबें बनेंगी वो पूरे देश को एक साथ एकजुट करके बनेंगी। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। इन्होंने ही बहुत जोर दिया कि स्कूल की मॉर्निंग प्रेयर में नेशनल एंथम, राष्ट्रगान जरूर होना चाहिए। इन्हीं के कहने पर ही तो हम इनकी कमेटी जो आई, इनकी कमेटी जो उन्नीस सौ इकसठ में आई, उन्होंने क्या कहा, उसी ने कहा कि जो हमारी सुबह की प्रार्थना होती है स्कूलों में, वहां पर राष्ट्रगान जरूर होना चाहिए। और आप देखिए कोई भी ऐसा देश का स्कूल नहीं है जहां सुबह सुबह प्रार्थना होती हो और राष्ट्रगान ना होता हो, और उस राष्ट्रगान के बाद आपके रोए रोए खड़े हो जाते हैं। वो क्या है? वो इस कमेटी की ही देन है। जब इन्होंने इन्हीं के कहने पर क्या है, हमारे देश में जो स्कूल की प्रार्थना होती है स्कूलों में, उसमें राष्ट्रगान लगाया गया और वो हमारे देश को, हमारे देश के सभी दोस्त बच्चों को, उनकी भावनाओं को एकजुट करने का काम करता है हमारे देश का राष्ट्रगान, और उन्होंने इसी के ऊपर बात की। अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर जो पांच, मतलब हमारी पांचवी कमेटी जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इकसठ बासठ में आई, उन्नीस सौ इकसठ उन्नीस सौ बासठ में आई, और इस कमेटी का नाम क्या था? Committee on different curriculum for boys and girl. इसने किसके ऊपर बात की कि लड़के और लड़कियों के लिए अलग पाठ्यचर्या होनी चाहिए, इसके ऊपर उन्होंने बात करी। बहुत तरह की कमेटी आती है भाई, बहुत सब अपने अपनी राय देते हैं उसमें। उस टाइम पर देश की क्या डिमांड थी, उस टाइम पर देश के क्या हालात थे, उसके ऊपर थी। इस कमेटी में क्या कहा गया, इस कमेटी में बात की गई लड़के और लड़कियों के लिए कैसे हम अलग पाठ्यचर्या बना सकते हैं। इसके हेड कौन थे? ये कमेटी हेड की गई हंसा मेहता द्वारा, और हंसा मेहता कमेटी भी हम इसको कह सकते हैं। और इसने क्या क्या रिकमेंडेशन दी, इन्होंने सबसे पहले बात की, सबसे पहले इन्होंने बात की कि आठवीं कक्षा तक हमें अपने सभी विद्यालय क्या बनाने, को एजुकेशनल। को एजुकेशनल का मतलब होता है जहां लड़का लड़की के विद्यालय अलग नहीं होते, सभी दोनों मिलकर एक ही विद्यालय में जब पढ़े, उस विद्यालय को हम कोएड या को एजुकेशनल कहते हैं। और इन्होंने इस बात की बहुत ज्यादा बात करी, आठवीं तक तो विद्यालय कोएड ही हो। और आप देखिए भी मोस्टली सरकारी विद्यालय, प्राइवेट विद्यालय क्या है, आठवीं तक के कोएड हैं, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, पहली से लेकर आठवीं तक के ज्यादातर जहां लड़के लड़की एक साथ पढ़ते हैं। इस बात की उन्होंने बात कही और वही बात आज तक भी बढ़िया तरह से फॉलो हो रही है। नाइन्थ और नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ, नौ से लेकर बारहवीं तक सेपरेट स्कूल हो लड़के और लड़कियों की। इन्हीं इन्हीं ने बात कही थी कि आठवीं तक तो कोएड कर लो, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं में लड़कों के स्कूल अलग और लड़कियों के स्कूल अलग की बात इन्होंने कही। तो आप देखते होंगे यूपी बोर्ड में बहुत सारे स्कूल लड़के लड़कियों के अलग अलग होते हैं, बिल्कुल वो बॉयज स्कूल और वो गर्ल्स स्कूल। वो हंसा मेहता कमेटी के संस्तुति के बाद, उनके रिकमेंडेशन के बाद ये बातें लागू की गई। उसके बाद क्या है, इन्हीं ने बात करी कि हमें बच्चों को यौन शिक्षा कंपलसरी करनी है अपने, कि बच्चों को यौन शिक्षा हमें प्रोवाइड करानी ही करानी है कक्षा आठ के बाद में, क्योंकि ये देश के लिए बहुत जरूरी है, सभी बच्चों को इसके बारे में ज्ञान होना चाहिए। अगले पॉइंट पर आते हैं। 1977 में छठी हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो कमेटी वो आई, कौन सी कमेटी, इसे कहते हैं review committee on ten year curriculum of school. ये रिव्यू करने के लिए कमेटी आई कि जो हम 10 साल का पाठ्यचर्या बच्चों के लिए बनाई थी उसको रिव्यू करने के लिए कमेटी आई, ठीक है। उस कमेटी के हेड कौन थे? ईश्वर भाई पटेल उस कमेटी के हेड थे।
आपको याद रखना है, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Review committee on ten year curriculum of school, इसके हेड कौन थे? ईश्वर भाई पटेल। इसने क्या संस्तुति दी या क्या रिकमेंडेशन दी? सबसे पहले उन्होंने दी, their main focus was to implement the educational ideas of Mahatma Gandhi in the school. इनके मुख्य उद्देश्य था कि महात्मा गांधी के जो आइडिया है, जो आइडियोलॉजी है, उसको क्या है स्कूल्स में लागू करना, स्कूल में फॉलो करवाना। महात्मा गांधी की जो आइडियोलॉजी थी, महात्मा गांधी के जो आदर्श थे, महात्मा गांधी की जो चाह थी स्कूलों के प्रति, वो स्कूलों में लागू कराए जाए। सबसे पहले इसका इस बात पर फोकस था। They focus on vocational training. इन्होंने क्या था, रोजगार या परक शिक्षा के ऊपर उन्होंने जोर दिया। उन्होंने किसके ऊपर जोर दिया? वोकेशनल, वोकेशनल ट्रेनिंग होती है रोजगार परक शिक्षा, ठीक है ना, जो जिस शिक्षा को पाने के बाद आपको रोजगार मिल सके। क्या हुआ, आपको बढ़ई का काम आता है, आपको क्या सिलाई कढ़ाई आती है, या आपको कंप्यूटर आता है, तो सब क्या है, आपको तुरंत, आपको यदि काम आता है, आपको आप तुरंत कहीं दे सकते हो, कहते हैं वोकेशनल education. वोकेशनल education के ऊपर इस कमेटी ने बहुत ज्यादा जोर दिया। They introduce a team S U P W, उन्होंने एक टीम बनाई जिसका नाम रखा गया एस यू पी डब्ल्यू। इसका एस यू पी डब्ल्यू की फुल फॉर्म यदि आपसे पूछ ले, socially useful productive work, socially useful productive work, ठीक है ना। और इसका क्या क्या था, इस, इस तो एस यू पी डब्ल्यू इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई टर्म, इसमें क्या होता था, इसमें वोकेशनल ट्रेनिंग होती थी, व्यावसायिक ट्रेनिंग होती थी बच्चों की। इसके अलावा in this we taught gardening, इसमें बच्चों को हम क्या थी, गार्डनिंग सिखाते थे, बागानी जिसे कहते हैं, बागानी सिखाते थे, बच्चों को बिजली रिलेटेड काम सिखाते थे, क्योंकि सब क्या है ये, इन सबको सीखने के बाद बच्चों को तुरंत नौकरी मिल सकती है। बिजली का काम आता है, वुड वर्क मतलब बढ़ई का काम आता है, कुकिंग खाना बनाना आता है। उस टाइम पर कंप्यूटर था नहीं तो कंप्यूटर की बात नहीं, लेकिन आजकल आप कंप्यूटर भी बच्चे को सिखा सकते हो तो बच्चे को तुरंत नौकरी मिल है। जहां भी बच्चा कर रहा है उसके तुरंत बाद उसको पढ़ने के बाद नौकरी मिल सकती है, यदि आपको ये सब चीज़ आती है। इसलिए वोकेशनल ट्रेनिंग पर इन्होंने बहुत ज़्यादा जोर दिया। तो कुल मिलाकर यदि हम बात करेंगे ईश्वर भाई पटेल कमेटी जो 1977 में आई, उसने किसके ऊपर जोर दिया, उसने आपकी वोकेशनल ट्रेनिंग या व्यापारिक शिक्षा के ऊपर, या कहें व्यवसायिक शिक्षा, व्यापारिक नहीं, नहीं व्यवसायिक शिक्षा, वोकेशनल का मतलब व्यवसायिक, व्यवसायिक शिक्षा के ऊपर इन्होंने बहुत ज्यादा जोर दिया। अगले पॉइंट की तरफ हम बढ़ते हैं, 1992 1993 में फिर अगली कमेटी जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो आई, और इस कमेटी का नाम था लर्निंग विदाउट बर्डन, शिक्षा बिना बोझ। और इसी कमेटी को जो हेड किया वो प्रोफेसर हमारे प्रोफेसर यशपाल ने इसको हेड किया। उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में कमेटी आई, ठीक है, और इसको प्रोफेसर यशपाल ने आज से लगभग लगभग उनतीस साल पहले कमेटी आई थी, तीस साल लगभग पहले। और उस टाइम पर भी क्या बात की गई, शिक्षा बिना बोझ के इस कमेटी का नाम था और इसको हम प्रोफेसर यशपाल कमेटी भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये हेड किसने की? ये हेड करी प्रोफेसर यशपाल जी ने। और इसमें क्या क्या बात की गई थी, इसका मुख्य फोकस किसके ऊपर था? How to reduce the burden of books and bags. बच्चों के सिलेबस में से, बच्चों के पाठ्यचर्या पाठ्यक्रम में से उसके बस्ते के बोझ को और उनकी किताबों के बोझ को कैसे कम किया जाए। देखो, एक कविता भी बहुत अच्छी है कि मुझसे भारी मेरा बस्ता कर दे मेरी हालत खस्ता, इठे इसे उठाकर चलना मुश्किल, सभी किताबें पढ़ना मुश्किल, कोई टीचर को समझाए इसको कुछ हल्का करवाए। ये कविता की लाइन मुझे आज भी याद है, मैंने प्राइमरी स्तर पर एक कविता पढ़ी थी और मुझे आज की तारीख में भी ये याद है। तो भाई बहुत ज्यादा बस्ते का बोझ बच्चों के ऊपर नहीं होना चाहिए, क्योंकि देखिए बच्चे के ऊपर जब क्या, इससे क्या होता है, इसके ऊपर बच्चे के मेंटल प्रेशर पड़ता है और इसके बस्ते के बोझ को कम कराने के लिए ही प्रोफेसर यशपाल कमेटी या कहें शिक्षा बिना बोझ कमेटी ने काम किया। और ये सारी कमेटियां जो मैंने पढ़ाई बहुत इंपॉर्टेंट कमेटियां हैं, आपको एक एक कमेटी को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ना है। अगला जो हम टॉपिक पढ़ेंगे इसमें क्या पढ़ेंगे, constitution and education. Constitution मतलब हमारा संविधान में हमारे शिक्षा के बारे में कौन कौन से अनुच्छेद हैं, हमारे संविधान में शिक्षा के बारे में क्या क्या बात करी गई है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। भैया हम पॉलिटी तो पढ़ नहीं रहे, पूरी राज्य व्यवस्था, भारतीय राज्य व्यवस्था पूरी पॉलिटी तो नहीं पढ़ रहे, लेकिन हमारे संविधान में क्या क्या बात की गई है शिक्षा के बारे में उनको हम जरूर पढ़ेंगे और उसी के ऊपर हम अपने इस टॉपिक को भी अभी अपना कंप्लीट करते हैं। सबसे पहला जो एक बात आपको पता होनी चाहिए वो बात क्या है कि जो हमारा शिक्षा है संविधान में, पहले संविधान में हमारी तीन प्रकार की सूचियां होती हैं। एक होती है हमारी क्या होती है आपकी केंद्र सूची, एक राज्य सूची, एक होती है समवर्ती सूची, सेंट्रल लिस्ट, एक होती है क्या होती है आपकी स्टेट लिस्ट और एक होती है कॉन्करेंट लिस्ट। तो पहले शिक्षा जो थी, शिक्षा हमारी क्या थी, राज्य सूची में थी, स्टेट लिस्ट में थी, लेकिन बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ 1976 में और उसके बाद शिक्षा हमारी किसमें आ गई, शिक्षा हमारी अब समवर्ती सूची में आ गई। शिक्षा हमारी समवर्ती सूची मतलब इस पर समवर्ती सूची का मतलब होता है इस पर कानून बनाने का अधिकार राज्य को भी और केंद्र सरकार को भी है। तो इसका मतलब शिक्षा हमारी समवर्ती सूची में आ चुकी है 1976 में के बाद जब बयालीसवां संविधान संशोधन हुआ। तो अब कुछ कुछ मुख्य आर्टिकल जो एजुकेशन से रिलेटेड हैं, अनुच्छेद ऐसे जो एजुकेशन से रिलेटेड हैं हमारे संविधान में उनको पढ़ते हैं। तो सबसे पहला है अनुच्छेद 15, आर्टिकल 15 में हम एजुकेशन से जोड़ सकते हैं इसको। अनुच्छेद 15 क्या कहता है, there should be no discrimination, कोई भी किसी भी प्रकार का क्या हो, भेदभाव नहीं होना चाहिए। किसके आधार पर, किसके आधार पर, हमारे रंग के आधार पर, ठीक है ना, हमारे कल्चर के आधार पर, हमारी कास्ट के आधार पर कोई भी किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। और ये शिक्षा से भी इस बात को हम जोड़ सकते हैं कि यदि हम शिक्षा बच्चों को दे रहे हैं और हमारे स्कूल में कोई बच्चा आ रहा है तो उसके रंग, उसकी जाति, उसके कल्चर, उसकी कास्ट, किसी भी चीज, उसके जेंडर, किसी भी चीज के आधार पर हम बच्चे को भेदभाव नहीं कर सकते, उसको हम शिक्षा देने से मना नहीं कर सकते। ये बात हमारा अनुच्छेद 15 कहता है। अनुच्छेद 15 के अंदर भी दो और आर्टिकल आ जाते हैं, अनुच्छेद 15 एक और अनुच्छेद 15 तीन। 15 एक में क्या बात कही गई है कि कोई भी भेदभाव नहीं होगा मेल या फीमेल के आधार पर, लिंग आधारित कोई भी भेदभाव नहीं होगा। ये 15 एक में स्पेशल करके बात कही गई है अनुच्छेद में। इसके अलावा 15 तीन में क्या कही गई है कि हम भेदभाव की बात तो हो गई कि कोई भेदभाव नहीं करना, इसका मतलब तो फिर कोई हम अलग से विशेष प्रावधान भी नहीं बना सकते। लेकिन तुरंत पंद्रह तीन में क्या बात कह दी गई, पंद्रह तीन में कहा गया कि अगर यदि कोई स्पेशल प्रोविजन या विशेष प्रावधान बनेंगे तो किसके लिए बनेंगे? वो बच्चे और महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान हम बना सकते हैं, उनको स्पेशल प्रोविजन हम दे सकते हैं बच्चे और महिलाओं को। ये बात आपको पता रखनी है। तो आपको कुल मिलाकर पंद्रह आर्टिकल में क्या याद रखना है कि अनुच्छेद पंद्रह क्या कहता है, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होना चाहिए। There should be no discrimination on the basis of caste, creed, उसके अलावा कल्चर, रेस, रेस मतलब होता है रंग, रंग भेद भी नहीं होना चाहिए बच्चों के अंदर, हमारे के अंदर कास्ट से भी नहीं होना चाहिए, या कोई भी प्रकार का भेदभाव नहीं रखना है आप। इसके अलावा अगला आर्टिकल जो शिक्षा के हिसाब से एजुकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट है संविधान में, वो है हमारा अनुच्छेद 21 ए। अनुच्छेद 21 ए और 15 बी जो हमारे क्या थे, हमारे मूल अधिकार के अंतर्गत आते हैं। 21 ए जो हमारा अनुच्छेद है, इसी को हम क्या कह सकते हैं, राइट टू एजुकेशन एक्ट के तहत इस को ही हम ले सकते हैं कि इसमें क्या कहता है, राइट टू एजुकेशन एक्ट के बारे में बात करता है। 2009 में बात है। सबसे पहले क्या हुआ, 2002 में छियासीवां संविधान संशोधन हुआ और छियासीवें संविधान संशोधन के तहत अटल बिहारी सरकार में क्या हुआ, छियासीवां संविधान संशोधन, और उसी के तहत हमारा अनुच्छेद 21 ए को जोड़ा गया और हमारे को भारत 135वां देश बना जो कि शिक्षा को किसमें शामिल किया, उसने मूल अधिकार के अंतर्गत शामिल किया। इसका मतलब 134 देश हमसे पहले शिक्षा को मूल अधिकार में शामिल कर चुके थे और सन 2002 में भारत 135वां देश बना जो शिक्षा को मूल अधिकार के तहत लाया। संविधान में हमारा जो संशोधन हुआ वो छियासीवां संविधान संशोधन सन 2002 में हुआ। इसके बाद सन 2009 में हमारा क्या आया, आरटीई आया। आरटीई कब आया, सन 2009 में। इसके बारे में मैं आपको पढ़ा ही चुका हूं क्या था। इसको 2009 में पार्लियामेंट ने अप्रूव करा और प्रतिभा देवी सिंह पाटिल उस टाइम पर हमारी राष्ट्रपति थी, उन्होंने सिग्नेचर करे। और क्या हुआ, 1 अप्रैल सन 2010 से ये हमारे देश में लागू हुआ, जब हमारा शैक्षणिक सत्र चालू होता है। आर्टिकल 21 ए पूछेगा आपसे, आर्टिकल 21 ए क्या कहता है आपसे? आर्टिकल 21 ए कहता है कि क्या है, सभी बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन आपको देनी ही देनी है। सभी बच्चों का क्या है, शिक्षा एक मूल अधिकार है, 6 से 14 वर्ष के साथ यहाँ पर करता है ये। अगले पॉइंट की तरफ आते हैं, आर्टिकल 28। आर्टिकल 28 अनुच्छेद 28 भी आपके मूल अधिकार के तहत ही आता है। और इसमें क्या कहा है कि बच्चे को क्या है या किसी आदमी को भी क्या है, प्रॉपर फ्रीडम है, पूरी स्वतंत्रता है, किसी भी प्रकार की वो धार्मिक शिक्षा को ले सकता है। तो धार्मिक शिक्षा लेने की क्या है, स्वतंत्रता है। बच्चे को यहाँ पर इसको हम एजुकेशन से कैसे जोड़ेंगे कि बच्चे भी क्या है, बच्चे भी अपनी धार्मिक स्वतंत्रता, धार्मिक शिक्षा ले सकते हैं, उनको ये बात की स्वतंत्रता है, वो किसी भी धर्म की शिक्षा ले सकते हैं, वो चाहे तो मदरसे में पढ़ें, चाहे तो वो क्रिश्चियन स्कूल में पढ़ें या कहीं भी पढ़ें, इस बात की उनको प्रॉपर प्रॉपर क्या है, स्वतंत्रता है। ये बात भी आपको पता होनी चाहिए, इसको किस प्रकार हम एजुकेशन से जोड़ेंगे। उसके बाद आर्टिकल 29 आता है, अनुच्छेद उनतीस। उनतीस में क्या है, the state shall not deny admission into education institute maintained by it or those that receive aid from government to any person based on race, religion, caste, language. कोई भी हमारा गवर्नमेंट के द्वारा जो भी विद्यालय चल रहे हैं या उनसे एडेड मतलब उनसे सहायता प्राप्त जो विद्यालय है, बच्चों को एडमिशन नहीं कर सकते। इसके आधार पर उनकी रेस मतलब उनके रंग भेद के आधार पर, उनके रिलीजन, कास्ट इत्यादि के आधार पर वो नहीं मना कर सकते। अगला आर्टिकल 30, आर्टिकल 30 क्या है, हमारे जो अल्पसंख्यक है उनके बारे में बात करता है। अल्पसंख्यक के बारे में बात क्या करता है कि वो अपने कोई भी प्रकार से अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट आ सकते हैं, अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूट कर सकते हैं। एक बहुत बढ़िया उदाहरण जो मदरसे देखते हो आप या क्रिश्चियन स्कूल्स देखते हो, वो सभी इसी के उदाहरण है। अनुच्छेद 30 बात की स्वतंत्रता देता है। अगले आर्टिकल पर चलते हैं, आर्टिकल 45। आर्टिकल 45 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्या बात करता है अनुच्छेद 45 के तहत ही सर्व शिक्षा अभियान की बात करते हैं। अनुच्छेद 45 में ही सर्व शिक्षा अभियान के बारे में बात की गई। इसमें क्या है, इसी के अंदर आपकी आंगनबाड़ी और इन सब के बारे में बात की, जिससे आंगनबाड़ी को हम ई के नाम से भी जानते हैं, early childhood care and education के नाम से भी हम इस आंगनबाड़ी को जानते हैं। बच्चे जहाँ छोटे छोटे पढ़ने के लिए जाते हैं, आंगनबाड़ी या बालवाड़ी, ठीक है ना। और ये बात किसके लिए करता है, एंड कंपलसरी एजुकेशन के बारे में ये बात करता है। अगले पॉइंट की तरफ चलते हैं। अगला है आर्टिकल 46, और आर्टिकल 46 या अनुच्छेद 46 किसके बारे में बात करता है, the state shall promote education and economic interest of the weaker sections of S T, S C, S T और अदर वीकर सेक्शन। मतलब क्या है, ये राज्य का कर्तव्य है कि वो क्या करे, एजुकेशन को प्रमोट करे। किन के लिए, खासकर किन बच्चों के लिए जो कमजोर वर्ग से हो, जैसे कि एस सी, एस टी या आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए क्या है, उनके लिए एजुकेशन या शिक्षा को वो क्या करे, प्रमोट करे, उनको शिक्षा देने के लिए काम करे। इस बात के बारे में अनुच्छेद चालीस बात करता है। अगले पॉइंट और अगला पॉइंट जो तीन चार आर्टिकल है, अनुच्छेद 343, 350, 351, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। 343 बात क्या करता है कि हमारी जो राज, हमारी राजभाषा है वो क्या है संघ की? हिंदी। हमारे संघ की राजभाषा क्या है? ऑफिशियल लैंग्वेज, संघ की राजभाषा, राष्ट्रभाषा नहीं, राजभाषा क्या है? हिंदी। और उसकी लिपि कौन सी होगी? देवनागरी लिपि होगी। ये बात कहता है क्या? 343। उसके बाद 350 ए या 350 के कह लो या 350 एक कह लो। तो 350 एक क्या कहता है कि हमारी प्राथमिक शिक्षा बच्चों की किस्म होगी, उनकी मातृभाषा में होगी। ये बात भी आपको याद रखनी है। 350 एक के अंदर ये बात कही जाती है कि प्राइमरी एजुकेशन प्राथमिक स्तर की जो होगी वो इसमें होगी एजुकेशन उनकी मातृभाषा में। इसके अलावा तीन सौ इक्यावन क्या कहता है कि सभी राज्यों का एक कर्तव्य है कि वो क्या करें, हिंदी का प्रमोशन करें, हिंदी को प्रमोट करें ज़्यादा से ज़्यादा, इसके अपनी हमारी देश की भाषा के रूप में हिंदी का वो प्रचार प्रसार करें, ये राज्यों का कर्तव्य है। तीन सौ इक्यावन में इस बात कहा गया है। ये सभी आर्टिकल्स भी आपको याद रखने, बहुत आर्टिकल्स आते हैं। इसके अलावा मैंने आपको सारी कमेटियां पढ़ा दी। कमेटीज़ में मैंने आपको राष्ट्रीय शिक्षा नीति वाली कमेटियां नहीं पढ़ाई कि अड़सठ में आई, उसके बाद छियासी में, बानवे में, ये क्यों नहीं पढ़ाई? क्योंकि मैं आपको पहले पढ़ा चुका हूँ ये सब चीज़। आप चाहें तो मैं आपको आई बटन लगाकर आपको मैं सब इसके बारे में एक वीडियो दे दूंगा, उस आई बटन पर क्लिक करेंगे तो आप तुरंत मेरी राष्ट्रीय शिक्षा नीति वाली वीडियो पर पहुंच जाएंगे। बाकी मैंने सब कुछ कंप्लीट करा दिया इसमें। आपको इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारी देख, देखते रहें disha Academy चैनल को, और आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, Disha Academy dadri ऐप पर। उसमें विभिन्न प्रकार के कोर्सेज चलाए जा रहे हैं, बहुत नाम मात्र की फीस है और बहुत बेस्ट क्वालिटी में। आप इस तरह से बने रहे हमारे साथ। Thank you दोस्तों।